Hello everyone, welcome back तो आज का हमारा topic है File Handling Part 2 So कल के topic में, basically File Handling Part 1 में हमने ये पड़ा था कि File Handling क्या होता है? फिर हमने ये पड़ा था कि File Open कैसे होती है? File को Open करने के बाद हमें उसमें Mode स्पेसिफाइ करना होता है कि हम File को किस वजह से Open कर रहे हैं? उस mode के लिए हमने write और append सीखा था अब हमने file को open कर लिया तो उसके ऊपर एक और operation परफॉर्म करा जा सकता है वो है read तो हम उससे ही आज की class start करेंगे अब सबसे पहले हमनों यह समझते है read method क्या है आप library में गए आपने कोई book लिए book लेने के बाद आप उसे open करोगे और उसके content को read करोगे similarly आपने एक file को import करा उस file को import करने के बाद आप उसे open करोगे और open करने के बाद उसके content को सिरफ read करोगे तो यही हमारे read method का use होता है तो देखते है इसका क्या मतलब है देखे, सबसे पहले आपके लिखा हुआ है कि हम लोग read the contents of a file इसलिए हम file को import कर रहे हैं Before reading a file, we must make sure that the file is opened अब देखे, हमें mode क्या लेखना है? read, right? हम लोग write भी नहीं कर रहे हैं, उस file में append भी नहीं कर रहे हैं हम सरब उसके data को read कर रहे हैं तो mode कौन कौन से होना चाहिए? mode होना चाहिए R, read, R+, W+, A+, यहां यह तोनों जो mode है, वो read के हैं और यह जो दोनों mode है, यह किसके हैं? यह है, एक है write और दूसरा mode है append तो हम इन सारे modes में file को open कर सकते हैं उसके बाद there are three different ways जिससे हम file को सिरफ read कर सकते हैं सिरफ read के modes, append और write के नहीं, सिरफ read करने के modes चलिए, हम उन सारे modes को देखते हैं देखें, सबसे पहला होता है read method उसके बाद होता है, हमारे पास read line method उसके बाद third method होता है, read lines method यहां पे read method में क्या होता है? इसमें हम number of characters specify कर देते हैं कि आप सिरफ 10 character पढ़ो file के या 5 character पढ़ो basically आप जितने number of characters को आप इस circle of brackets में specify करोगे सिरफ उसने number of characters read होंगे file में से read line में क्या होता है? read line से यह आपको समझ आ गया है यह पूरी line read करेगा, पूरी line of a file would be read third है read lines, multiple lines read होंगी ठीक है? यह मैंने आपको एक overview दिया है, अगली slide से हम इसको detail में पढ़ेगे so let's start okay, सबसे पहले आप read method देखते है, जैसे मैंने आपको read method में आप specify करोगे आपको कितने number of characters पढ़ने है आप सिरफ उतने number of characters ही पढ़ोगे, ठीक है? देखे, यहां पर क्या लिखा हुआ है? the method is used to read a specified number of bytes specified number of characters, specified number of bytes पढ़ोगे of data from the data file specific number of bytes पढ़ोगे data file में से the method को लिखने का तरीका का है? file object specify करो जो भी नाम दिया अपने file को वो name को specify करो फिर आप लिखो read क्योंकि आप read method अप्लाए कर रहे हो उसके बाद यहां पर जो यह N है यह है कितने number of bytes आप पढ़ रहे हो number of bytes तो यहां पर N क्या है? N है number of bytes जो आप उस file में से पढ़ रहे हो अब हमाए पस एक example है इस example को ध्यान से देखे यहां पर consider कीजिए मैंने यहां पर my object नाम की एक file बनाई उस file को मैंने open करा open करने वाली file का क्या नाम है? open करने वाली file का नाम यह है कौन से mode में file open हो रही है? file open हो रही है R mode मतलए read mode my object जो मैंने अभी file open करने read method अपलाए करो सिरफ 10 characters read करना file में multiple lines हो सकते multiple characters हो सकते आपको सिरफ 10 characters read करना है तो जब आप सिरफ ऐसा command दोगे तो आपको सिरफ 10 characters read होके output मिल जाएगा first 10 bytes read होके output मिल जाएगा और उसके बाद आपका output मिल गया आप अपने file को बंद कर सकते हैं क्या आपका काम खतम हो गया तो यह method है read method I hope आप सबको यह clear हो गया होगा तो इसी screen clear कर लेता है और आगे बढ़ता है अब ऐसा वे तो हो सकता है कई बार आप कोई argument ही ना दो कई बार आपने n की कोई value ही नहीं दी या फिर कई बार आपने n की value माइनस 5 माइनस 7 में नेगेटिव दो या अगर आप n की value नहीं दोगे तो ऐसी situation में क्या होता है ऐसी situation में पूरी file read कर देंगे ठीक है अगर आप negative दोगे या फिर आप कोई value ही नहीं दोगे read में तो पूरी file read हो जाएगी अब हम read lines कर रहे है मैंने जैसे आपको का था read lines का क्या मतलब है आप एक line read कर रहे हो ठीक है multiple lines नहीं सिरफ एक line तो इसका target ही ही होता है कि आप एक line read कर रहे हो अपनी file से चलिए देखते इसको एक बार देखें the method reads one complete line from the file where each line terminates with new line कली हमने पढ़ाता है कि slash n का मतलब होता है new line right slash n का मतलब क्याता है कि एक नई line शुरू होने वाली है तो यह method क्या करेगा यह पूरी file को read करेगा पर जैसे उसे slash n new line का command वह वहीं पर रुख जाएगा वह उसके next line को नहीं read करेगा क्यूंकि इस प्रोग्राम का कामी है कि वह एक line read करेगा तो only one line is red और specified number of bytes भी लिख सकते हो आप यह भी लिख सकते हो कि मुझे 10 bytes पढ़के दो 20 bytes पढ़के दो तो आप यह भी कर सकते हो एक बार इसको clear करते ओके देखें इहां पर यह है example example में किया है मैंने एक file को open करा उस file को open करने के बाद मैं उसमें सिरफ 10 characters को read कर रही हूँ यह मेरी n की value is 10 तो read lines में भी मैं number of characters को read कर सकती हूँ अगर मैं यह read line में कुछ भी नहीं लिखती इसको blank छोड़ती तो वो सिरफ one line read करके देता but क्यूंकि मैंने 10 specify कर रहा तो वो 10 characters मुझे read करके output दे रहा है हर बार जब आप file को open करते हो उस पर कोई operation perform करते हो उसके बाद आपको अपकी file को बंद कर देना चाहिए so यहां पर वो example चलिए screen को थोड़ा clear कर लेता है और next topic पर बढ़ते okay अगर आप कोई argument नहीं दे रहे या फिर आप एक negative value दे रहे हो तो वो क्या करेगा वो complete line पढ़ेगा देखे बाए default जब आप read में negative value या negative value नहीं दे रहे थे तो वो क्या कर रहा था वो पूरी file पढ़ रहा था अगर आप read line में कोई value नहीं दोगे या कोई negative value दे दोगे तो वो सरफ एक line ही read करेगा वो एक line से आगे पढ़ेगा ही नहीं वो कभी पूरी file को read नहीं करेगा ठीक है तो I hope आपको ये clear हो गया होगा ठीक है और अगर आप चाहते हो कि पहले एक line read हो उसके बाद दूसरी line read हो उसके बाद और इसके लिए आप read lines के command को use करना चाहरे हो तो आपको इसमें loop के logic को apply करना पड़ेगा fall loop लगाईए starting of the file to the end of the file और फिर read lines के command को use कीजिए ऐसे करके आप पूरी file को read lines के थुरू पढ़ पाएंगे बट loop लगा कर चलिए आगे बढ़े अब यहां पर next method है read lines lines से ही समझ आता है कि multiple lines एक ही बारी में read हो जाएंगी चलिए देखते हैं देखें यह क्या करेगा multiple lines को read करेगा इसमें यह चीज़ इंट्रेस्टिंग है हर एक line second line, third line हर एक line को एक element मानेगा list का multiple lines read करेगा but हर एक line को वो एक element मानेगा list का तो देखते हैं यह पर example देखें मैंने file को open करा read mode में उसके बाद मैंने read lines कह दिया read lines ने मुझे output देदिया hello everyone writing multiple strings this is the third line और इसके बाद मैंने file को close कर दिया यहां पर देखें लिखा हुआ है while using read lines functions lines in the file become members of a list वो members of a list हो जाते हैं where each list element ends with a new line जैसे मैंने आपको बोला था कि suppose three lines है अब three lines में से first line होगी first element first element of the list यह होगा second element of the list और यह होगा third element of the list मतला हर एक लाइन को वो एक नया element मान लेता है किसका? list का so let's move forward इसको थोड़ा सा clean कर लेता है so I hope आप सबको यहां तक basic clear हो गया होगा कि read method क्या होता है read line method क्या होता है or read lines method क्या होता है चलिए आगे बढ़ते है अब अमारा read lines में एक example है इस example को देखते है in case we want to display each word of a line separately as an element of a list मैं नहीं चाहती कि देखे मैंने आपको क्या का? यहां पर first line है यह first line माना जाएगा first element यह first line माना जाएगा first element होता है मैं देखे में का? hello everyone by default क्या होता है by default इस पूरे को एक element माना जाएगा but मैं नहीं चाहती कि में नहीं चाहता हाए माना जाहिए हर एक word हर एक sentence जो है वहाँ पर उसे एक अलग element माना जाए यह first element माना जाए और यह second element माना जाए तो basically मैं चाहते हूँ कि by default तो read lines हर एक element की line को ही मानते है पर मैं चाहते हूँ कि element के बीच में जो words है जो अलग-अलग characters है उनको भी अलग element माना जाए देखिए the line separately separately line को एक अलग-अलग character माना जाए ठीक है तो इसके लिए हम क्या कर सकते है read line करो read line में first line को एक क्या माना जाएगा एक खुद में element माना जाएगा फिर उस element को आप split कर दो जब आप उस element को split कर दोगे तो वो एक element multiple elements माने जाएगे ठीक है चलिए इसके example को देखना देखें यहां पर यहां पर पहले मैंने open करी file पहले मैंने file को read कर लिया यहां तक file का हर एक line एक नया element है फिर मैंने हर एक line को split कर दिया और हर एक line को जब मैं split कर दूँगे जैसे मैंने आपको hello और everyone के साथ दिखायता है जब मैं हर एक line को split कर दूँगी तो वो एक अलग-अलग word मतलब वो अलग-अलग elements बन जाएंगे तो हम split method को use करके एक line जो एक element बन रहा था उसको भी अलग-अलग elements में breakdown कर सकता है तो I hope आपको यह clear हो गया होगा चली आगे बढ़ता है okay देखे setting offsets in a file का क्या मतलब होता है अभी तक हम लोगे sequential order में चल रहे है file starting से end तक या file starting से middle तक हमाँ पस एक order है right start करो फिर end करो random कुछ नहीं कर रहे है थोड़ी है कि मैं file के बीच में second line में जाके वह element को edit कर रही ऐसा मैं अभी तक कुछ नहीं कर रहे है sequential order में सारा काम हो रहे है but में को sequentially काम नहीं करना मुझे जितना काम है में को सरफ उतना काम करना है मैं पालतों में time क्यों बढ़ा रही हूं अपने file को open करने का क्यों नहीं जाओ और चितना मुझे काम है सरफ उतना काम करके अपनी file को close कर दूँ क्यों नहीं मैं random execution करूँ अपने काम की देखे अभी तक sequential काम हो रहा है बट मैं random fashion में काम करना चाहरी हूं कर देते है थोड़ा सा सबसे पहले हमारे पास आया है यहां पर tell method tell method में यहां पर क्या लिखा हुआ है this function return an integer that specifies the current position of the file object in the file the position so specified is the byte position from the beginning of the file till the current position of the file object अब देखे मैं चाहते हूं कि आप 5th object पर जाये और वहां पर कुछ करिये देखें the function returns an integer हमें एक integer value देगा that specifies the current position वह मुझे current position बताएगा किसी चीज़ की of the file object in the file इसे मैं चाहते हूं कि आप एक word ढूंडो flower मैं चाहते हूं आप एक word ढूंडो flower तो यह object को ढूंडेगा यह पूरे फाइल में जाएगा और ढूंडने कोशिश करेगा कि flower word कहा है तो यह पूरे फाइल में इस flower word की current position ढूंडने की कोशिश करेगा जब इसे मिल गया flower चलो 5th position पर है 6th position पर है तो यह integer value return करके मुझे यह बताएगा कि इसकी position कहा है तो from the beginning of the file till the current position और यह क्या करेगा यह position ऐसे नहीं बताएगा यह मुझे बताएगा कि आपके position 0 से start कहां पर है जैसे 5th position पर है तो यह मेरी को वहां से bytes गिन के बताएगा यह मेरी starting से पूरी file गिनी जाएगी और फिर बताएगा कि कौन सी position पर वह लाएग करता है syntax कहा है file object tell tell में आप specify करोगा किस चीज को ढूंड रहे हो ठीक है so I hope आपको यह clear हो गया होगा चलिए आगे बढ़ते अच्छा अब हमारे पास next method कहा है next method है हमारे पास seek the seek method is used to position the object at a particular position in the file tell method हमें position बता रहा था कि वह element कहां पर है seek क्या करेगा मेरे को एक element को एक particular position पर पुट करना है मुझे इसको कहीं add करना है मुझे एक element को किसी जगा पर add करना है तो वह add कैसे कर सकते है पहले आप file object का नाम दीजिए seek method को call कीजिए उसके बाद आप reference दोगे reference से पहले आप बताओगे आप किसे add कर रहे हो आप किसे add कर रहे हो फिर आप एक reference दोगे आप किसी को अपने घर पुला रहे होते हो तो हमेशे आपस पूछा जाते है आप किसी जगह है कोई reference point है जिससे हमें आपका घर मिल जाए जब कोई आप delivery के लिए food order करते हो तो कई बर के आतर delivery boy आपको call कर पूछता है क्या कोई reference point है जिसकी help से मुझे आपका घर मिल जाए तो आप जैसे कह दोगे हाँ यहाँ पे पीछे एक mall है यहाँ पे एक school है वो reference point है उस reference point की help से आप easily place कर पाएगा delivery boy कि आपका घर का है बिल्कुल वैसे ही reference point यहाँ पे क्या करेगा वो आपके object को particularly वही place कर पाएगा जहाँ आप चाहते हो क्यों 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 से reference point की help in the above sentence offset is the number of bytes by which the file object is to be moved number of bytes इसे हमारे file object को मुझे move करना है reference point मुझे help करेगा बताने की कहां पे move करना है अब reference point की क्या क्या values हो सकती है वो देखे आप reference point की value क्या क्या हो सकती है beginning of the file के लिए आप 0 मतलब beginning of the file reference फाइल के बीच में से या जो current position था object का उसके लिए आप 1 दोगे और अगर आप file के end से reference देना चाहते हो तो आप value दोगे 2 ठीक है I hope आपको यह clear हो गया होगा चलिए आगे बढ़ते है ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे हम लोग file को create कैसे करते है चलिए यहां goll तो होगा ना मेरी file यहां store होगी यहां store होगी तो desired location सबसे पहले आप यह सीथने कि एक file को बनाते कैसे उसमें data add कैसे करते हैं तो देखियो एक file को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक blank file को open करना पड़ेगा ठीक है आप एक blank file को directly open करके file उसमें create कर सेकते हो प्राइट करती हूं तो right का मतलब होता है right का कि पहले लिखा हुआ था वह सब clean हो जाएगा और जो आप नेया लिखोंगे वह add होगा starting से और append का क्या मतलब होता है Append का मतलब होता है file जो है उसके end में आप नई चीजे add कर सकते हो तो यहां पर हमाई पस दो method आएंगे फाइल को open करने के एक तो है कि आपके पास blank file है खाली file थी आप उसमें starting से कुछ भी लिख रहे हो बट अगर आप एक file ऐसी open कर रहे हो जो created थी जो पहले से ही बनी हुई थी जिसमें पहले से ही data stored था तब क्या होगा वो इस सारे data को मिटा देगा वो इस सारे data को remove कर देगा और remove करने के बाद आप new data स्टार्टिंग से आड़ कर सकते हो मतले एक दम स्टार्टिंग से आप नया data लिख सकते हो बट append क्या करता है append यह करता है आपके पास file थी यहां पर कुछ data लिखा हुआ append यह करेगा कि वो इस data को नहीं change करेगा वो end of the file से नया data अड़ करेगा ठीक है तो new file बन गई तो अच्छी बात है अगर आप पुरानी file open कर रहे हो तो उसमें क्या हो? write method कर सकते हो जिसमें file स्टार्टिंग से आप दुबारा लिख सकते हो append पुरानी file का data भी रहेगा आप नई file का data नीचे अड़ कर सकते हो ठीक है? तो यह हमारे methods दे file को create कर लेगे चलिए आगे बढ़ते है अब हमने file को create करना सीख लेगा तो हमारे दूसरा target है file को traverse करना file को traverse करने के लिए to read and display the data that is stored in the text file we will refer to the previous example अब आप सोचेए आपके पास file एक बनी हुई है traverse करना क्या होता है उस file के content को एक बार starting से लेकर end तक read करना basically traverse का तो यहीं मतलब होता है file को starting से लेकर end तक एक बार read करना ठीक है तो the file is open file को हम खोलेंगे content को हम read करेंगे यही होता है traverse का मतलब आपने एक file को open करा और उसे read करा let's move forward और इस concept को अब हम एक example को use करके समझते देखे सबसे पहले मैंने file object नाम का एक referential नाम दिया उसके आगे मैंने open command लिखा open के आगे मैं यह mention करूंगे मैं किस file को open करना चाहरी हूं मैं prag.txt नाम की file को open करना चाहरी हूं क्यूं? किस वज़ा से? मैं उस file को read करने के लिए open करना चाहरी हूं इसलिए मैंने यहां r लिखाया r का मतलब होता है read अब read करने के बार next line में यह mention कर दिया कि read line करना चाहरी हूं read line का यह मतलब है एक time पर एक line पढ़ी है आप फाइल को read कीजिए, बड़ मैं ऐसा नहीं चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि एक line पड़ी print हो गई, दूसरी line पड़ी वो print हो गई, तो यह करने के लिए मैं while loop को use करूँ गई, देखे मैंने while loop लगाई, और while loop में सबसे पहले मैंने print बोल दिया, मतलब आपने जो एक line read क करी, दूसरी line read करी, प्रिंट करा, तो यह ऐसे करके पूरी file को traverse करेगा, पूरी file में जितनी lines है उन्हें print करेगा, इसलिए हमने while loop का use करा है, अग जो मैं पूरी file read हो जाएगी, तो मैं कोई और काम बचा नहीं आप file के साथ, तो मैं file को close कर दूँगी, इसलिए मैंने end में file का जो referential नाम था, file object, उसको close कर दिया, कि अब file को बंद कर दीजिए, हमारा काम खतम हो गया, so this was an example for creating and traversing of file, चले आगे बढ़ते है, अब आप pickle method के बार में पढ़े है, नाम काफी interesting है, right, pickle, आचा, तो pickle method क्या होता है, थोड़ा बहुत similar है उससे concept, इसमें क्या होता है, आ ताकि आप उसे future में अपने हिसाब से यूज कर पाऊ, तो pickle method में हम लोग क्या करते है, हम दो methods करते है, या तो serializing, या तो deserializing, इसका क्या मतलब होता है, वो देखते है, सबसे पहले serializing, क्या मतलब होता है, इसे process, एक ऐसी process है, जिसमें जो आपके पास data है, या जो आपके पास object है, जो आपके पास random access memory आपके computer में store है, उसको आप byte stream में convert कर रहे है, मतलब आपके पास ये data था, आपने उसको serialization को use कर के, को यूज करके bytes की stream में change कर दिया तो आपके पास एक data था आपने उसके उपर serialization करी और उस data को आपने bytes की stream में convert कर दिया है ठीक है अब इसको करने के लिए ऐसे method को serialization को हम बोलते है pickling क्योंकि हमने क्या करा जो मेरे पास data था उसको मैंने इस बाइट की stream में change कर दिया है इस byte streams in a binary file अब देखें आपर text file नहीं है आपर specified है कि बाइनरी में हो सकता है can be stored in a disk or in a database or send through a network देखें जो मेरा normal data था python का वो RAM में stored था यह जो था यह था RAM में stored इस data पर serialization apply करके इसको convert कर दिया bytes की stream में अब यह bytes की stream है यह store हो सकती है या तो disk में या तो network में या तो database में ठीक है यहां पर यह notice कीजिए जो यह binary file है binary file हमने कल भी पढ़ा था कि text file ऐसी होती है जो humans read कर सकते है binary file ऐसी होती है तो हमने क्या करा हमने data लिया उस data पर serialization apply करके उस data को हमने क्या कर दिया हमने bytes की stream में convert कर दिया और इस process को क्या बोलते है इस process को हम बोलते है serialization या फिर tickling तो I hope आपको यह clear हो गया होगा चलिए आगे बढ़ते है अब serialization हो रही है आप data को convert कर रहे हो तो data को वापस original form में लाने का भी तो एक तरीका होगा उस तरीके को हम बोलते है deserializing deserialization और unpickling क्या होता है कि जो आपने starting में data को byte stream में convert कर दिया है आप उस byte stream से उसको वापस python object में convert कर रहे हो ठीक है अब हमारा क्या होता है यह data हम लोग किस पर apply कर रहे है हम apply कर रहे है data binary पे right binary pickling और unpickling दोनो binary पे हो रही है तो binary में नॉर्मल काम नहीं होता आप data को read नहीं करते है आप data को write करना चाहरे हो binary में तो इस write को हम क्या बोलते है dump और अगर आप data को read करना चाहरे हो binary में तो इसको हम बोलते है load तो binary में अगर आप किसी data को write करना चाहरे हो तो उसे बोलते है dump और किसी data को अगर आप read करना चाहरे हो तो उसे बोलते है load अब हम पढ़ेंगे कि load और dump क्या होता है detail में याद रखे, load और dump apply binary file पे होंगे, text file पे नहीं होंगे चलिए, आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले हम dump method के बारे में पढ़ेंगे देखे, dump method का क्या मतलब है, कि आपके पास जो data आया, आप उसको write कर रहे हो, right? आपको इसी data को dump कर रहे हो एक file में dump का क्या मतलब होते है, किसी चीज को गिराना या add करना तो basically आपके पास कुछ data है उस data को आप write कर रहे हो, file में इस process को हम क्या बोल सकते हैं, इस process को में बोल सकते हूँ, dump मला आप write mode में काम कर रहे हो, यहाँ पर mention भी है कि आप binary file में क्या मतलब हो, dump का सीधा मतलब है कि आप किसी file में कुछ write कर रहे हो, binary file में और अगर आप binary file में कुछ write कर रहे हो, तो write mode, अब इसका syntax का है dump क्योंकि आप कुछ dump कर रहे हो data object कौन से object मनला क्या लिख रहे हो, क्या add कर रहे हो और किसमे add कर रहे हो पहले बताओ क्या add कर रहे हो और फिर बताओ किसमे add कर रहे हो ठीक है? यहाँ पर example देखे मैंने pickle को import करा यह ज़रूरी चीज़ है कि pickle एक module है यह एक module है और जैसे हमने सीखा है हमें modules को import करना पड़ते है और modules क्या होते है? group of functions तो modules क्या होते है? modules होते है group of functions तो module होते है group of functions और हमें pickle module को import करना पड़ते है था कि हम उसमें काम कर पाए यहाँ जो list values है यह क्या है? यह मेरा वो data है जिसको मुझे add करना है ठीक है? list values वो data है जिसको मुझे add करना है उसके बाद यहाँ पर file object यहां मैंने करा, open करो पहले तो file को, कौन सी file open हो रही है, यह file open हो रही है, कौन से mode में, यह file open हो रही है, right mode ठीक है, उसके बाद मेरे को इस ही file में pickle module को call करा, यह pickle module है यहाँ dump उसका function है, फिर उसमें list values, इस data को मैं add करना चाहरी, तो list values वो data है, जिसे जिसे मैं add करना चाहरी हूं और file object वो जगह है जहां पर मैं उस data को add करना चाहरी हूं तो list values वो data है जिसे मैं add करनी हूं इस file में ठीक है और फिर जब मैं ऐसे add कर दूंगी dump कर दूंगी तो file को close करना पड़ेगा तो यह था हमारा dump method I hope आपको यह clear हो गया होगा अब हमारा dump method हो गया है जिसमें हम लोग write कर रहे है load method क्या होता है कि आपके पस data है आप उसे load कर रहे है load मतलब आप read कर रहे हो ठीक है तो basically यह read mode में होता है कि आप एक binary file के data को read करने जा रहे हो अब read करने के syntax का है load करो कौन सी file को load कर रहे हो बस उसका नाम specify कर दो क्यों कि आपका target तो सुर्फ read करना है तो यहां पर देखिए यहां पर example में मैंने pickle module को पहले import करा import तो करना पड़ेगा ना module को फिर एक line लिग दी एक print line लिग दी फिर मैंने यहां पर file को open करा open करने के बाद मैंने file को यहां पर read करा यहां पर file को मैंने read करा यहां पर pickle क्या है pickle module का नाम है और यहां पर load क्या है load यहां पर function का नाम है तो यहां पर pickle module का नाम है और load function का नाम है और पर मैंने file को read करने के बाद file को close कर दिया फाइल को रीड करा फिर फाइल को ख्लोज कर दिया और क्योंकि फाईल मेंसे मैं डेटा को रीड करा था तो वह डेटा को रड़े कर दिया जो थे प्रिंड कर दिया I hope आप सबको ये ख्लीर हो गया हों כод तो thank you so much I hope आपको इस concept समझ आया होगा एक बग क्विक्ली रिवाइस करते हैं हमने क्या क्या पढ़ा है सबसे बहले हमने पढ़ा था read के बारे में read में हमने 3 methods पढ़े एक था read method जिसमें number of characters specify करते हैं दूसरा हमने पढ़ा था read line जिसमें हम सिरफ एक line read करते हैं या character specify कर सकते हैं फिर हमने पढ़ा था read lines के बारे में जिसमें हम लोग multiple lines पढ़ते हैं हमने read के 3 function पढ़े read जिसमेida number of characters just feel read line जि Spaß cas read lines जिसमें सब एक लेके line do not include read lines just when we just read multiple lines ुसDa выпуск कि हमारे पास object कितने हैं हमने फिर load and dump के बारे में पढ़ा फिर हमने यह पढ़ा कि हम लोग create कैसे करते हैं एक file को फिर हमने यह पढ़ा कि हम traverse कैसे करते हैं तो हमने यह सारी चीजी पढ़ी इसके अलावा हमने random access के लिए seek and tell भी पढ़ा seek and tell first हमने यहां पे read पढ़ा तो basically हमने क्या-क्या पढ़ा फहले हमने read method पढ़ा फिर हमने mode and dump भी पढ़ा पढ़ा in変mniej के लिए उसके बाद क्या पढ़ा उसके बाद ने क्या पढ़ा उसके बाद हमने पढ़ा की create कैसे करते एक filecito फिर हमने करा कि वाद को traverse कैके quanto हमने की ofse pack test Thank you so much everyone for joining me today I hope you will have fun in today's session When we will meet next time, we will do something new and interesting So guys if you enjoyed today's session, make sure you click the like button and subscribe to our channel And thank you so much everyone for joining me today Thank you